हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज भैया इस वीडियो में ब्लॉकचेन की दुनिया से जुड़ा हुआ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म लेके आ गया हूं, जिसका नाम है भैया कंसेंसस। जी हाँ, बड़ा जटिल है ना इसका प्रोनाउंसिएशन, बड़ा जटिल ये शब्द लग रहा है, लेकिन इसका मतलब इतना जटिल नहीं है, इतना डिफिकल्ट नहीं है, बड़ा आसान शब्द है। ये एक ऐसा शब्द है भैया जिसका हम लोग उपयोग जो है अपने दिन प्रतिदिन जो एक्टिविटीज़ हैं रियल लाइफ में करते आ रहे हैं। इसका रियल मीनिंग अगर आप गूगल बाबा से पूछोगे तो वो आपको बताएंगे इन हिंदी इसका मतलब होता है भैया सर्वसम्मति, कि भैया एग्रीमेंट, जितने भी लोग हैं, आपका ग्रुप है, आपका इंस्टीट्यूट है, आपका ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी गवर्नमेंट है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी लोग हैं आपके उस साथ में कम्युनिटी में जुड़े हुए हैं, उनके एग्रीमेंट के बेसिस पे किसी डिसीजन को पास करना, आगे भेजना, that is what we call it as a consensus. बराबर है। अब इस कंसेंसस को भैया कई सारे शब्दों के साथ जोड़ा जाता है, मतलब आप कंसेंसस मैकेनिज्म्स बोलते हो, कंसेंसस प्रोटोकॉल्स बोलते हो या एल्गोरिथम्स बोलते हो, कुछ भी कह लो, जो भी कहना है कह लो, ये बुरा नहीं मानेगा, लेकिन ये याद रखना, याद रखना ये बैकबोन। जी हाँ, ये जो कंसेंसस चीज है ना भैया, ये एक तरीके से बैकबोन की तरह यहाँ पे खड़ी है आपके क्रिप्टो करेंसी ब्लॉकचेन के लिए। आपको एक थोड़ा सा रियल लाइफ रिलेटेबल एग्जांपल देता हूं जो कि हर एक इंजीनियर जिससे रिलेट कर पाएगा। देखो यार, सिंपल सा फंडा है, मास बंक, बराबर है। अब ये मास बंक ये शब्द जो है अपने लिए कुछ नया नहीं है, हम सबने कभी ना कभी इसको विटनेस किया होगा अपनी Engineering डेज में, जर्नी में, बराबर है कि नहीं। तो अब ये मास बंक वाला जो फंडा है या फिर इतना बड़ा जो डिसीजन है वो कैसे लेंगे, जब तक एग्रीमेंट सबका नहीं होगा, जब तक सर्वसम्मति जो है सभी जो आपके स्टूडेंट्स हैं, जो आपके साथ पढ़ने वाले हैं, सहपाठी जो हैं आपके अपने क्लास में, जब तक उन सब में एग्रीमेंट नहीं होगा तब तक ये मास बंक जैसा बड़ा डिसीजन पास नहीं हो सकता। नहीं तो अगर कोई एक दो भी गद्दार निकल गए, आ गए भैया कॉलेज में आ गए और फिर बाकी सब गुल है, लेकिन इन दोनों की प्रेजेंटी लग गई, सबकी एबसेंटी लग गई, बराबर। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है। कई बार एक और एग्जाम्पल जो कि आपने Engineering में विटनेस किया होगा, असाइनमेंट बहुत सारे मिलते हैं यार, तो कई बार ना डिसाइड कर लेती पूरी एक क्लास कि अपन असाइनमेंट लिखेंगे ही नहीं, जान दे भैया अपन असाइनमेंट लिखेंगे नहीं, लेकिन यहाँ पे भी आपको एग्रीमेंट चाहिए, कंसेंसस चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, तब जाके वो थोड़ा सा इफेक्टिव होता है वो डिसीजन जो आपने लिया है। मैं इसमें एग्रीमेंट नहीं दे रहा हूँ, मेरा एग्रीमेंट इसमें नहीं है कि भैया जो आपका मास बंक है वो बहुत अच्छी एक्टिविटी है, बिल्कुल नहीं, ये बहुत बड़ा डिसीजन है, बिल्कुल नहीं, अच्छा डिसीजन है, बिल्कुल नहीं, मेरा एग्रीमेंट इसमें नहीं है। मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूं जिसके थ्रू आपको इसका मतलब जो है वो एग्जैक्टली यहां पे लगे, यहां पे समझ में आ जाए कि हाँ भैया ये इसका मतलब होता है। अब यहां पे ब्लॉकचेन की दुनिया में इसका क्या मतलब निकल के आता है, ट्रांजैक्शंस आपके बहुत सारे होते हैं, सही बात है कि नहीं। अब ये जो ट्रांजैक्शन है उससे जुड़ा हुआ सबसे बड़ा डिसीजन ये होता है कि ये ट्रांजैक्शन वैलिड है या नहीं, क्योंकि आखिरकार ये ट्रांजैक्शन जाके आपके ब्लॉक में बैठ जाएगा जो कि ब्लॉकचेन में जुड़ने वाला है, बराबर है। तो उसके लिए सबसे पहले वैलिडेट करना जरूरी है। एक एग्जांपल कंसीडर करते हैं दोस्तों, यहाँ पे ए ने क्या किया, बी को जो है कुछ बीटीसी बिटकॉइन जो है वो सेंड किया, ठीक है। अब इसके पास कितने थे, लेट से 5 थे, इसके पास 5 बीटीसी बिटकॉइन जो है ए के पास मौजूद है, ये उसको सेंड कर रहा है 10 बीटीसी।
एक बहुत ही सिंपलेस्ट लेवल पे एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूं कि यहां ट्रांजैक्शन ए टू बी जा रहा है, वो भी टेन बीटीसी के साथ। अब सबकी जो लोकल कॉपी सबके पास होगी ना, ये जितना भी आपका बड़ा जो भी ब्लॉकचेन नेटवर्क होगा उसमें जितने भी सिस्टम्स जुड़े होंगे तो सारे के सारे इंडिविजुअल्स के पास अपना अपना एक कॉपी होगा, बराबर है, जिसमें उनको पता होगा किसके पास कितना है भाई साहब। तो यहां पे बता रहा है कि ए के पास पांच बीटीसी है लेकिन वो दस बीटीसी भेजने की कोशिश कर रहा है, तो इसको अपन बोलेंगे नॉट वैलिड. तो भाई इस कंसेंसस का बेनिफिट देख पा रहे हो इस एग्जांपल के थ्रू कि जो भी ये ट्रांजैक्शन हो रहा है या जो भी एक्टिविटी हो रही है जो कि यहां पे वैलिड नहीं मानी जा रही सब इंडिविजुअल्स के द्वारा, तो उससे अपन बैड एक्टिविटी बोल सकते हैं या मेसिलिनियस बिहेवियर या मेसिलिनियस एक्टिविटी बोल सकते हैं, जो कि यहां प्रमोट हो ही नहीं रही है। यहां पे सारी जो आपका नेटवर्क है, जो भी पूरी की पूरी टीम है, सारे के सारे जो इंडिविजुअल्स ग्रुप है, कम्युनिटी है, उसके हित में जो भी डिसीजन पास होने चाहिए वही डिसीजन पास होते हैं, जिसकी वजह से ये सारे मेसिलिनियस बिहेवियर जो है वो इनवैलिड करार दिए जाते हैं, उनको प्रमोट नहीं किया जाता, कोई भी अटैक्स डिटेक्ट किए जा सकते हैं और हैकिंग का तो फंडा यहाँ पे चलेगा नहीं, बिकॉज यहाँ पे सिक्योर, यस ये भी एक बहुत बड़ा कीवर्ड है जो कि आपके इस वर्ड के साथ जुड़ा हुआ है, सिक्योर। ये आपके उस नेटवर्क को सिक्योर बनाता है, ट्रस्टवर्दी बनाता है, क्योंकि यहां पे उस नेटवर्क में एक दूसरे को जानता नहीं है, बराबर है, लेकिन फिर भी वो ट्रस्ट बनाए रखना है, वो सिक्योरिटी जो है वो बनाए रखनी है, और वही कंसेंसस मैकेनिज्म के लीजिए, एल्गोरिदम के लीजिए या फिर प्रोटोकॉल के लीजिए करने की कोशिश यहां करता है। अब देखा जाए दोस्तों तो बहुत सारे ऐसे अलग-अलग जो मैकेनिज्म्स है, कंसेंसस एल्गोरिदम्स है, वो एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि भैया POW proof of work, POS proof of stake, then POA proof of activity, POB that is proof of burn होता है, और POET मतलब प्रूफ ऑफ इलैप्स टाइम। तो ये ऐसे अलग-अलग प्रकार के बहुत और भी ऐसे जो है आपके मैकेनिज्म्स, कंसेंसस मैकेनिज्म्स एग्जिस्ट करते हैं, जिसमें से भैया ये जो दो आपको दिखाई दे रहे हैं इनका नाम जो है बहुत ज्यादा जनता तक पहुंच चुका है। ये बहुत मोस्ट वाइडली यूज्ड मैकेनिज्म्स हैं जिनके बारे में डिस्कशन अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, जिनके बारे में वीडियो जो है ब्लॉकचेन प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। और ये जो बच्चे हैं भैया इनको भी निपटाएंगे अगले आगे आने वाले वीडियोस में, समझेंगे कि भैया आखिरकार ये क्या कर रहे हैं और जो कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं। लेकिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको नोट करना है वो है डिफरेंसेस एग्जिस्ट। जी हाँ बिल्कुल, यहां पे देखिए ये जितने भी आपको मैकेनिज्म्स दिख रहे हैं इनमें कहीं ना कहीं डिफरेंसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। कैसे डिफरेंसेस, देखो मैं आपको बताता हूं। बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं, बहुत सारे, जैसे कि भैया एफिशिएंसी, बराबर है, अवेलेबिलिटी, उसके बाद सिक्योरिटी, उसके बाद स्टोरेज, उसके बाद नेटवर्क, उसके बाद अगर आप देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट एनर्जी का इस्तेमाल, यूजेज। तो ये ऐसे बहुत सारे पैरामीटर आपके सामने आ गए हैं, ठीक है। अब यहां पे हर एक मैकेनिज्म जो है वो इन पैरामीटर्स में बहुत कहीं ज्यादा अच्छा होगा या फिर कहीं पे लैक कर रहा होगा। कोई दूसरा जो मैकेनिज्म या एल्गोरिदम है वो किसी एक पैरामीटर में बहुत अच्छा होगा, किसी में ठीक-ठाक होगा। आपको बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से डिफरेंसेस जो है इन पैरामीटर्स में among these respective existing mechanisms exist करते हैं। एग्जांपल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं तो देखो यार, अपन ने पीओडब्ल्यू और पीओएस के बारे में चर्चा कर रखी है, तो इसमें अपने को एक डिफरेंस पता है क्या कि भैया देखो पीओडब्ल्यू बहुत ज्यादा एनर्जी खाता है, लेकिन पीओएस कम एनर्जी में बढ़िया परफॉर्मेंस देता है। तो आपको बात समझ में आ रहा है, आपको बात यहां पे समझ में आ रही है कि हो क्या रहा है। ओके, यहां पे हो क्या रहा है, डिफरेंसेस है लेकिन सबका उद्देश्य जो है वो एक ही है कि भैया जो अपना ये पूरा का पूरा नेटवर्क है उसमें सिक्योरिटी, ट्रस्ट, रिलायबिलिटी और भैया सबको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी बनी रहे और उसी बेसिस पे आपका ये ब्लॉकचेन का सफर चलता रहे। और यही चीज जो है आपको कंसेंसस मैकेनिज्म, एल्गोरिथम या प्रोटोकॉल में देखने को मिल जाएगी। I hope दोस्तों इस वीडियो के जरिए आपको ये क्या बवाल है समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज़्यादा जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.